अच्छे दिन आए अच्छे दिनों के लेकिन मोधी सरकार के दो साल पुरे होते होते उमीदों का खुमार महंगे दिनों के रूप में उतरने लगा है मोधी जी के अच्छे दिनों की मार सबसे ज़्यादा आम आत्मी की ठाली पर पड़ी है ताल के दाम से लोग दहल गए हैं सबजियां खाना भी मुश्किल होता जाए इतना ही नहीं मोधी जी के दो सालों में खाने पीने का हर समान आम आत्मी की पहुँच से बाहर हो चुका है मोधी सरकार में महंगाए से लोगों का हाल किस कदर बेहाल है आप भी सुनीघा तेल इतना महेंगा हुगा है कि मद्देबर का आदमी अगर सो दो सो रुपए भी कमाए ना अपने घर का खर्च नहीं चरा सकता पहले ये कहा जाता था कि हारी सब्जिया महेंगी है सिंपल डाल रोटी खा लो अब डाल भी महेंगी हो रोटी भी महेंगी है लोगों का महेंगाई से बुरा हाल है ये तो आप देखी चुके लेकिन लगता है मोदी जी इस सच से अंजान ही रहना चारता है तभी वो आज तक जूटे चुनावी जुम्लों से बाहर नहीं आता है महेंगाई अगर आपने सरकान न बनाई होती तो पता नहीं महेंगाई ने क्या हाल कर दिया है हमने महेंगाई को रोकने में सबल पुता पाई है